Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फाइनली हम लोग दंगल स्टार्ट करने जा रहे हैं, टॉपिक वाइज तैयारी करें Reasoning, maths, इंग्लिश, g.k की। ओके, SSC CGL और CHSL 2020 के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सभी क्लासेस हैं, तो आपको मिस नहीं करना है। मिस एक्चुअली मैं खुद कर रहा हूँ, बट प्रॉब्लम है इसीलिए मिस करना पड़ रहा है, नहीं तो आपको मालूम है कि मैं कुछ ज़्यादा ही डेडिकेटेड हूँ अपने इस चैनल के लिए और अपने इस स्टूडेंट के लिए। ठीक है, तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि Reasoning में आपको जो है आपको पढ़ के आना है क्लासिफिकेशन। ओके, मैथ्स में आपको परसेंटेज पढ़ के आना था, इंग्लिश में आपको आर्टिकल्स पढ़ के आना था और g.k में जो है आपको पढ़ के आना था किरण पब्लिकेशन से 200 से लेकर 300 क्वेश्चंस तक। तो उम्मीद है बहुत दिन के बाद क्लास हो रहा है तो डेफिनेटली आपने जो है करके भी आया होगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो आप लोग रेडी हैं तो रेडी हैं तो स्टार्ट कर दिया जाए। चलिए एक बार आप लोग कहिए कि यस सर स्टार्ट है। स्टूडेंट काफ़ी कम है, इसमें मेरी ही गलती है क्योंकि मैं कंटिन्यू में वीडियो नहीं बना रहा हूँ, इसकी वजह से स्टूडेंट को लगा होगा कि आज भी सर जो है वीडियो नहीं ही बनाएंगे, इसीलिए कोई दिक्कत नहीं है, कम स्टूडेंट है, लेकिन कल से आप लोग प्रेजेंट हो जाना। ठीक है गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना क्लासिफिकेशन का। ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं आता है, बट डेफिनेटली जो है कुछ ना कुछ तो आपको आता ही होगा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन देखिए, स्टॉप वॉच भी यहाँ पे लगा दिए हैं ताकि जो है आप अच्छे से बना पाएं। तो क्लासिफिकेशन में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, समझ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2013 का ये पूछा गया क्वेश्चन था। आपके सामने टाइम रहेगा ऑन एंड ओनली 15 सेकेंड्स का, और 15 सेकेंड में आपको जो है आंसर बताना है। टाइम स्टार्ट्स now. सबका आंसर जो है करेक्ट में आना चाहिए और सबसे पहले जो है आंसर यहां पर आया है दीपक, अंश का, राखी, सोनाली, ठीक है, वेरी गुड। देखिए क्वेश्चन देखने से ही स्पष्ट हो रहा था आपको, मैंने पहले ही बताया था बेसिक क्लास में कि आपको स्क्वायर, क्यूब ये सब पढ़ के आना है। ऑड का मतलब क्या होता है कि चार जो यहाँ पर दिया हुआ है, ये चार में से तीन जो है कहीं ना कहीं आपस में सिमिलर होंगे और वन जो है वो उस कंडीशन को फुलफिल नहीं कर रहा होगा। जैसे कि यहाँ पर एट का एट जो यहाँ लिखा हुआ है, इसका मतलब टू का क्यूब क्या होता है, एट होता है। थ्री का क्यूब क्या होता है, ट्वेंटी सेवन होता है। फाइव का क्यूब क्या होता है, तो वन ट्वेंटी फाइव होता है। देखिए तो ये तीन सिमिलर हैं, लेकिन यहाँ पर जो टू जीरो सिक्स है ये आपका किसी का क्यूब नहीं है, समझ गए। तो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आपका, वन का वन, टू जीरो सिक्स आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, टाइम आपके सामने फिफ्टीन सेकेंड्स है।
चलिए टू का भी आंसर सबका करेक्ट आना चाहिए, एक लाइन से सबका करेक्ट आना चाहिए। अभी तक में आप लोगों का आंसर नहीं आया है। यहां देखिए क्या है, दिसंबर आप जानते हैं थर्टी फर्स्ट का मंथ होता है, मई आपका थर्टी फर्स्ट, मार्च आपका थर्टी फर्स्ट, लेकिन जून आपका तीस दिनों का दिन होता है। तो देखिए किस तरीके से ये मार्च, मई और दिसंबर तीनों सिमिलर है, लेकिन आपका जून जो है ये अलग हो गया। तो यही ऑड है आपका ये चारों में से, तो जून आपका करेक्ट है। टू का भी आंसर, पीकू, सब लोगों का आंसर करेक्ट है, very good. Question number third आपके सामने है, टेन सेकेंड्स, मुझे लगता है फिफ्टीन सेकेंड्स ज्यादा है, टेन सेकेंड्स काफी है। Ankita Dwivedi very good, Deepak, Paulami very good, Shubho, Rajnigandha very good, सब लोग यहाँ पर प्रेजेंट है, हमारे पुराने स्टूडेंट भी प्रेजेंट है। आप लोगों को देखकर ऐसे भी मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर क्या है आपका थर्ड का, थर्मोमीटर है, बैरोमीटर है, डायमीटर है और हाइग्रोमीटर है। आप देखेंगे तो ये सब आपका मेजरमेंट करने का एक इंस्ट्रूमेंट है, डायमीटर आपका नहीं है, समझ गए। तो यहाँ पर टू का क्या हो जाएगा, थ्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, very good very good. Diameter आपका करेक्ट आंसर है टू का थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए टेन सेकेंड्स अब आपके सामने काफी है, टेन सेकेंड्स इसको बनाया जाए, क्या होगा करेक्ट आंसर। टेन सेकेंड्स यहां भी आपका हो चुका है, क्या होगा, मून है, मार्स है, वेनस है, जुपिटर है। ये किस तरीके से आप देख रहे हैं सिमिलर है, ये सभी क्या है, प्लैनेट्स हैं। मून आपका सैटेलाइट है, तो मून आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सबसे पहले यहां पर आंसर आ चुका है ईशा कुमारी का, वेरी गुड, करेक्ट आंसर यहां पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने दिया हुआ है टेन सेकेंड्स के लिए, क्या होगा टेन सेकेंड्स में, फटाफट से बनाना है आपको दस सेकंड में, टाइम हो चुका है फिनिश, ठीक है। देखिए ये सब क्वेश्चन बहुत सेम टू सेम अभी भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं आपको। यहां देखिए pig sty, horse stable, cow shed, man garage. अब आप बताइए पिग जहां रहते हैं उसको स्टे कहते हैं, हॉर्स स्टेबल में रहता है, काउ आपका शेड में रहता है, लेकिन मैन कहाँ रहता है, मैन आपका हाउस में रहता है। यहाँ गैरेज दिया हुआ है, आप गैरेज में सोते हैं क्या, नहीं ना, तो यहाँ पे आपका वन जो है वो अलग हो चुका है। Very good. Question number six आपके सामने है, क्या होगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स।
चलिए टाइम हो गया है आपका फिनिश। यहां देखिए, यहां दिया हुआ है शिमला, ऊटी, दार्जिलिंग एंड आगरा। शिमला, ऊटी और दार्जिलिंग ये तीनों जो है आपका हिल स्टेशन है, है या नहीं है? लेकिन आगरा क्या है? ये नहीं है आपका हिल स्टेशन। तो यहां अलग क्या है आपका? आगरा दिया हुआ है, तो आगरा हो जाएगा correct answer. Next question number seven है आपके सामने और सेवन को बनाया जाए। बहुत मजा आने वाला है, बस क्लास कंटिन्यू रहे, तबीयत ठीक रहे, नेटवर्क सही रहे, ठीक है, तो पढ़ाने में भी मजा आएगा और आपको भी पढ़ने में मजा आएगा, ये तो मेरा पूर्ण विश्वास है। यहाँ देखिए 15 सेकेंड्स हो चुका है। यहाँ देखिए वायलिन, पियानो और आपका फ्लूट है और हारमोनियम है। देखिए यहाँ वायलिन, पियानो और हारमोनियम है, इस ये तीनों जो है आपका सेम है। फ्लूट आपका होता है बांसुरी, ये आपका किसी चीज़ से आप बजाते नहीं है, इसमें होल होता है बांस की लकड़ी में और वहां से आप बजाते हैं। फ्लूट, फ्लूट आपका अलग है, तो यही आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब इस टाइप का क्वेश्चन है, इसके लिए आपको टाइम मिलेगा ट्वेंटी सेकेंड्स, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन आप थोड़ा सा अप जाएगा तो टाइम भी आपका अप होगा। इजी क्वेश्चन के लिए कम समय, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन के लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा आपको लगेगा। चलिए यहाँ पर कितने लोग हैं जो करेक्ट करेक्ट आंसर देने वाले हैं आपका। चलिए टाइम हो गया है फिनिश। यहाँ पे आप देखिए इसको आप कैसे बनाए हैं। इस टाइप का जब भी, भी क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है वो मैं पहले थोड़ा आपको बताऊं। आप पहले या तो आप एडिशन करके देखिए, या तो आप सब्सट्रैक्शन कीजिए, डिवाइड कीजिए, मल्टीप्लिकेशन कीजिए। जब दो रहे इस टाइप के फॉर्म में, अधिकतर बार प्लस नहीं तो माइनस। आप देखिए इसका डिफरेंस अगर निकाला जाए तो कितना आएगा, 25। इसका डिफरेंस निकाला जाए 25, इसका डिफरेंस 5, ठीक है। लेकिन इसका डिफरेंस निकाला जाए तो ये 34 आएगा, तो ये हो गया अलग, यानी कि ऑप्शन नंबर टू हो गया करेक्ट। और यहाँ पर नीता नीति दुबे का करेक्ट आंसर है, शुभ सुमन का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड। दीपिका संगम भी प्रेजेंट है यहाँ पर, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन, और इसको बहुत ध्यान से बनाना है। ये क्वेश्चन मुझे मालूम है कि बहुत लोगों का गलत होने वाला है यहाँ पर, लेकिन फिर भी देखते हैं कि गलत का सीना चीरकर किसका करेक्ट आंसर आता है, ये भी हम लोग देख लेते हैं। चलिए यहां हो गया है टाइम फिनिश। देखते हैं यहां पर क्वेश्चन नंबर नाइन का कितना आंसर आ रहा है। जैसा कि मैंने पहले ही प्रोडिक्शन किया था कि नाइन बहुत लोगों का गलत होने वाला है, लेकिन देखते हैं किसका किसका आ रहा है। चलो आप लोग मिला लो अपना। यहां देखिए फिफ्टीन फिफ्टीन को आप मल्टीप्लाई कीजिए, कितना होता है टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है।
फोर्टी फाइव इंटू फाइव कीजिए, कितना आएगा, टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ भी कीजिए टू ट्वेंटी फाइव, इसको मल्टीप्लाई करके देखिए कितना आएगा, टू सेवेंटी फाइव आएगा, ठीक है। अलग कौन सा हो गया आपका, अलग हो गया ऑप्शन नंबर वन। और यहाँ पर मैं देखूं, यहाँ पर आपका आस्था का गलत हो गया है, बाकी दीपिक, दीपा कुमारी, सुपर्णा, तरुण, आलदा, सुभाश्री, ठीक है, पार्वती, सबका करेक्ट आंसर है। वेरी गुड। चलिए, मुझे उम्मीद था कि यहाँ पर बहुत लोगों का गलत होगा, बट फिर भी जो है बहुत लोगों का यहाँ पर सही आंसर आया है। एक्सीलेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ दिया हुआ है टेन, ठीक है। अब इसको बनाने के लिए भी आपको ट्वेंटी सेकेंड्स दिया जाएगा, बनाया जाए। ये भी सिंपल क्वेश्चन है, मजा आएगा। चलिए, नाइन का केवल एक ही लोगों का केवल जो है रॉन्ग आंसर आया था, बाकी सब का सही है। मिथिलेश कुमार वेरी गुड, ओम जी जी सही है, सही है बॉस। चलिए 20 सेकंड हो गया है, अब देखते हैं यहां पर कितने लोगों का करेक्ट आ रहा है, ठीक है। यहां देखा जाए तो देखा जाए यहां पर क्या होगा आपका कि नाइन इंटू फोर थर्टी सिक्स और नाइन इंटू नाइन एटी वन, ठीक है। थर्टी टू टू जा कितना होता है सिक्सटी फोर, यानी कि यहाँ देखिए अगर यहाँ पे देखा जाए तो ये इकलौता ऐसा है यहाँ पर जो कि सबसे डिविजिबल है। नाइन ये पहला वाले से ये भी कट हो रहा है फोर बार में, ये भी कट हो रहा है नाइन बार में। बाकी अगर आप देखेंगे या आप ऐसे भी देख सकते हैं थ्री का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, नाइन का स्क्वायर, बाकी आपका कोई नहीं है, यानी कि ये है आपका अलग। और यहाँ पर टेन का आंसर जो है, और देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोगों का फोर फोर आंसर आ रहा है, क्यों आ रहा है पता नहीं, जबकि करेक्ट आंसर टेन का क्या होगा, ए होगा। पॉलमी सेन का कंटिन्यू में फोर आंसर आ रहा है, टेन का सुपर्णा ने भी गलत कर दिया है फोर के साथ, जबकि क्या होना चाहिए यहाँ पर, यही आंसर होगा। यहाँ पर देखिए जल्दबाजी के चक्कर में क्या हुआ है कि लोगों ने देखा कि nine into four thirty six cut हो रहा है, थर्टी टू इंटू टू कर रहे हैं तो सिक्सटी फोर कट हो रहा है, फिफ्टी फाइव इंटू थ्री कर रहे हैं तो ये तो आपका नहीं हो रहा है ना, यहाँ पर ये हो रहा है, लेकिन ये तो बिल्कुल भी नहीं है, तो लोग इसलिए इसको दिए हैं, ठीक है। लेकिन जब आप देखिए ये ssc का क्वेश्चन है, ssc के क्वेश्चन में एक ही फॉर्मेट पे आपका होना चाहिए, समझ रहे हैं बात को, कि जैसे ये आपका एक ही फॉर्मेट पे है, इसीलिए ये आपका करेक्ट आंसर होगा। समझ में आ रहा है? ये आपका इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर टू में हो रहा है, ये आपका कट ही नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपका इससे मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री बार में, इससे कोई लेना देना नहीं है इससे मल्टीप्लिकेशन का, और ये तो बिल्कुल ही अलग है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है बीस सेकंड के लिए, आपका समय शुरू होता है अब।
चलिए 20 सेकंड यहां पर हो गया है, कितने लोगों का आंसर आ रहा है करेक्ट में, थोड़ा देख लिया जाए। ठीक है, यहां पर देख लिया जाए कितने लोगों का सही आ रहा है। चलिए बहुत लोगों का सही आ रहा है। एक चीज यहां पर आप थोड़ा सा ध्यान देकर देखिए इसको, 18 दिया हुआ है, 45 है, तो एट, 18 जो दिया हुआ है तो 1 प्लस एट करो कितना आएगा, 9 आएगा। 4 प्लस 5 करो कितना आएगा, 9 आएगा, यानी कि ये सेम है एडिशन होने पे। 9 प्लस 2 करने पर देखिए 2 प्लस 9 किए हैं 29 को कितना आ रहा है, 11। 8 प्लस 2 कर रहे हैं कितना आ रहा है, 10 आ रहा है, ये अलग हो गया। बाकी देखो 6 प्लस 3 9, 7 प्लस 2 9, ये भी आपका 5, ये भी 5, ये 9 और ये 9, ये 9, ये 9, लेकिन यहाँ पर 11 आ रहा है और यहाँ पर 10 आ रहा है, यानी अलग क्या हो गया, 3 हो गया। और 11 का 3 जो है देने वाले आंसर यहाँ पर बहुत लोग प्रेजेंट है, Divya Yadav, Vimal Kumar, Sujata, very good, news video सबका सही है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 12 है। अब इसको थोड़ा सोच समझ के बनाना है, सोच समझ के क्या होगा, स्टार्ट टाइम है। चलिए किसी का आंसर आया क्या इतना जल्दी में? ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, यहां पर कैसे बनाया गया है तो यहां पर ध्यान देना पड़ेगा। 5720 इसको डिवाइड कीजिए आप 11 से, कितना आएगा, 55 2 5 2 0 आ रहा है, कट जा रहा है 11 से, ये भी आपका 11 से कट हो रहा है तो ये आपका 6 1 0 आएगा, ये कट हो रहा है तो 5 2 0 आएगा, फिर ये आपका कट होगा 11 से तो 2 4 0 होगा, लेकिन ये 11 से कट नहीं होगा। समझ रहे हैं, ये तीनों नंबर 11 से कट हो रहा है लेकिन ये आपका नहीं हो रहा है, तो ये आपका हो जाएगा ऑड, यही होगा आपका आंसर। यानी कि यहां पर कितने लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है, पप्पू पात्रा का गलत हो गया है, बाकी आरती लव का भी गलत है, बाकी लोगों का सही है। ठीक है, मेरा अप्रोच ये था, हो सकता है कि आपका अप्रोच कुछ और हो, लेकिन किसी भी अप्रोच से बनाना है, आंसर हमको आना चाहिए करेक्ट। ठीक है, डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन को भी बनाया जाए। आज क्लासिफिकेशंस का तो हाफ करना ही है, कल पार्ट 2 में भी, यानी कि दंगल जब हम करेंगे कल, उसमें आपका क्लासिफिकेशन का द एंड हो जाएगा। ठीक है सर, एडिशन से भी हो सकता है, हाँ एडिशन से भी हो सकता है।
चलिए, अरे वाह, यहाँ इतना टाइम हो गया है। <clears throat> यहाँ पर कैसे होगा, यहाँ पर कैसे होगा, यहाँ पे दिया हुआ है थ्री इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर फाइव इंक्रीज हो रहा है, यहाँ भी थ्री इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर फोर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर थ्री इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर फोर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर थ्री इंक्रीज है, यहाँ पर फोर। साफ दिख रहा है कि ये होगा आपका करेक्ट आंसर, यानी कि वन आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इसमें किसी को सोचना ही नहीं है, ये आंसर सबका सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। टाइम हो गया है बीस सेकेंड। यहाँ, यहाँ पर किस तरीके से हम इसको बनाएंगे, ssc में इस टाइप का भी क्वेश्चन बहुत बार आता है, ठीक है, बहुत बार आता है आपका। आप देखिए ये है आपका, देखिए ये बेसिक है, ये है इवन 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 इवन, ये है इवन इवन, लेकिन ये क्या है, ये है ऑड ऑड, तो ये आपका सीधे हो जाएगा वन आंसर। फोर्टीन का वन आंसर रजनीगंधा का सबसे पहले आ गया, दीपक अंश, ऋषभ, रोशन यादव, पप्पू, भाग्यश्री, वेरी गुड। यहां तो किसी का रॉन्ग है ही नहीं, ठीक है, तो ये सबका सही है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन में क्या होगा, चलिए टाइम हो गया है। देखिए फिफ्टीन का लॉजिक बहुत जबरदस्त है, अगर किसी स्टूडेंट का ध्यान वहां तक गया होगा तो खट से आंसर का जवाब आ गया होगा, एकदम फटाक से आ गया होगा। कैसे, फोर्टी वन है, फोर है, एटी थ्री है, सिक्स है, सेवेंटी फोर है, सेवन है, नाइन्टी सेवन है, नाइन है। अब एक चीज आप ध्यान दे रहे होंगे कि फोर फोर, पहला वाला एट ये नहीं है, सेवन सेवन नाइन नाइन, यानी कि ये आपका अलग है जो कि यहां पर हो जाएगा टू, और टू का आंसर जेके जयकर हो चाहे अंकित द्विवेदी हो, फाइव थ्री जीरो वन चंचल हो, सबका करेक्ट आंसर आ गया। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, टाइम स्टार्ट हो गया है।
फिफ सिक्सटीन में भी सेम है, इसमें बस लॉजिक देखना है। दीपिका संगम का भी करेक्ट आंसर है, ईशा कुमारी का भी सही आ रहा है, वेरी गुड। यहाँ पर 20 सेकंड हो गया है। और देखिए 16 क्वेश्चन नंबर को जिसने भी बहुत तेजी में बनाया होगा उनको मिलेगा मेरे तरफ से पच्चीस हजार रुपये का नकद पुरस्कार, ठीक है। यहाँ देखा जाए सिक्स सेवन जा कितना होता है, सिक्स इंटू सेवन करने पर फोर्टी टू आता है, यहाँ कितना है फोर्टी फाइव है, चलिए तीन ऐड कर देते हैं। थ्री फोर जा कितना होता है ट्वेल्व होता है, इसमें भी चलिए तीन ऐड कर दिए, फिफ्टीन हम पहुंच गए। सिक्स फाइव जा कितना होता है थर्टी होता है, तो यहाँ भी तीन ऐड करना चाहिए, लेकिन यहाँ तो फाइव ऐड है, यानी कि ये अलग हो गया। फाइव फोर जा ट्वेंटी और प्लस थ्री ऐड किए ट्वेंटी थ्री, बस यहाँ पे हमारा थ्री जो है आपका आ गया करेक्ट आंसर। इसमें तो मुझे लगता है सिक्सटीन का किसी का भी गलत नहीं होगा, किसी का भी गलत नहीं होने वाला है। राज चक्रवर्ती चाहे नेहा सोनकर हो, सबका सही है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, सेवनटीन को बनाया जाए। चलिए ये क्वेश्चन में 25 सेकंड दिया सर, 15 एक बार और प्लीज। चलिए 15 को समझा दिया जाए, इसको समझाने से पहले स्टूडेंट का प्रॉब्लम है। यहाँ पे क्या किया गया है स्टूडेंट, यहाँ देखा जाए जिसने पूछा है कि दिया हुआ है 41, तो ये जो पहला वाला जो डिजिट है इसको यहाँ पर लिखा गया है इस तरीके से 8। फिर सेकंड आप देखो यहाँ पे है 74, 74 में भी जो पहला वाला डिजिट है उसको यहाँ लिखा गया है। 97 में देखो पहला वाला जो डिजिट है उसको यहाँ पर 9 लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर 83 था ना और 6, तो पहला वाला डिजिट 8 होना चाहिए, तो नहीं लिखा है, तो ये हो जाएगा गलत, ठीक है। तो यही वो है आपका अलग हो गया है। अब क्वेश्चन नंबर 17 भी खतरनाक क्वेश्चन था, ठीक है, ये जबरदस्त क्वेश्चन पूछा गया है। एक चीज मैंने नोटिस किया है कि सीजीएल का जो क्वेश्चन होता है और जो CHSL का क्वेश्चन होता है, CHSL के क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा ही लॉजिक लगा दिया जाता है। जैसे यहाँ पर 8948 आया हुआ है, 17 का हालांकि बहुत लोगों का सी आ रहा है जो कि गलत है। चलिए सी गलत हो गया है। <clears throat> यहां देखा इस 8, अब यहां पे यहां देखिए ये जो पहला दो डिजिट है 89, इसको आप ऐड कीजिए कितना आएगा 17। ये जो लास्ट का दो डिजिट है 48, इसको ऐड कीजिए कितना आएगा 12। अब 17 में से 12 जाएगा कितना आएगा 5 आएगा, ठीक है। तो इसका डिफरेंस कितना आया 5 आया।
नेक्स्ट अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर क्या है, इसका डिफरेंस फाइव आया है इन दोनों को। अब यहाँ पे इस दो को ऐड कीजिए तो तीन और चार कितना होता है सात, और छः और तीन कितना होता है नौ, तो ये तो आपका माइनस टू आ गया, तो ये डिफरेंस आया माइनस टू। ये है सिक्स फाइव अलेवन और ये फोर वन कितना है फाइव होता है, ये कितना आएगा इसका डिफरेंस सिक्स आया आपका। फाइव सेवन कितना होता है ट्वेल्व और फाइव टू कितना होता है सेवन, इसको भी करेंगे तो इसका भी डिफरेंस फाइव आया। तो यहाँ पर क्या हमने देखा कि सब लोग प्लस में है लेकिन ये है आपका माइनस में, तो ऑप्शन नंबर टू जो है करेक्ट हो जाएगा। हो सकता है कि आपका प्रोसेस अलग हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जे आर के जयकर का आंसर एकदम करेक्ट है, वेरी गुड। सेवनटीन का थ्री होगा, यहाँ पर बहुत लोगों का कहना है, ठीक है। कैसे आएगा अप्रोच आप भी बता दें। हाँ, यहाँ पर सेवनटीन का थ्री में इस तरीके से लॉजिक आप लोगों ने लगाया है, eight eight, first last same, first last same, first और लास्ट आपका सेम है, लेकिन यहाँ नहीं है, <laughs> है कि नहीं? तो ये भी हो सकता है आंसर। मैं इस पर आपको ये नहीं कह सकता हूँ क्या, क्योंकि ssc में क्या है कि अगर आपका तीन लॉजिक अगर सेम है तो आपका आंसर भी करेक्ट होगा। अब जैसे मेरे अकॉर्डिंग में सब प्लस में था, ये माइनस में था, तो इसके अकॉर्डिंग कितना हो गया टू आंसर आ गया आपका। लेकिन अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं फर्स्ट और लास्ट के बारे में कह रहे हैं कि फर्स्ट लास्ट आपका सेम है, तो ये भी आंसर हो सकता है। तो मुझे नहीं कॉन्ट्राडिक्ट करना है इस चीज़ पे, तो आपका ये भी आंसर सही हो सकता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। अब 18 को सॉल्व करना जाए, चलिए स्टार्ट करते हैं टाइम। नेहा नीति दुबे का कहना है सर फर्स्ट और लास्ट सेम है बट थ्री में नहीं है। चलिए ये भी सही है। कुणाल पंचोली, सब लोगों का यही कहना है, वेरी गुड। ये देखिए ये बहुत सिंपल था, ये है आपका पहला आंसर हो जाएगा सीधे सीधी करेक्ट आंसर। 18 का 1, सोचना ही नहीं है। सबसे पहले उदित अग्रवाल ने दिया है आंसर, क्योंकि सब ऑड है, ये हो गया आपका इवन नंबर, है या नहीं है? सीधे एक लाइन में बन गया ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 19, चलिए 20 सेकंड हो गया यहाँ पर। यहाँ देखो इन दोनों का डिफरेंस कितना है, 12 है। मैंने आपको बताया ना इस टाइप के क्वेश्चन में अधिकतर बार डिफरेंस पे ही आपका आंसर आ जाता है। यहाँ भी देखा जाए कितना है, 12 है, यहाँ भी कितना डिफरेंस है, 12 है, लेकिन यहाँ नहीं है। बस ऑप्शन नंबर 4 आपका करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर जो है सब लोगों का आंसर करेक्ट आ गया है, very good. Next question, question number 20।
अब यहां पर प्लेस वैल्यू सबको याद है तो तुरंत बनेगा इसका आंसर, ठीक है। डी का प्लेस वैल्यू होता है फोर, एच का होता है एट, वाई का होता है ट्वेंटी फाइव, एक्स का होता है ट्वेंटी फोर। अब आप देख के बताइए क्या होगा आंसर। यहां आपने क्या देखा कि ये है आपका इवन, ये है इवन, ये है इवन, ये है आपका ऑड। तो एक चीज मैं हमेशा बता दूं, जब भी, भी आपका जिस तरीके का अल्फाबेट दिया हुआ है तो दो ही तीन चीज देखना होता है। या तो आपको इवन वाला देखना होता है, ऑड वाला देखना होता है, प्राइम नंबर देखना होता है, स्क्वायर देखना होता है, क्यूब देखना होता है। हम यहाँ पर स्क्वायर भी देख सकते थे, ट्वेंटी फोर था, ट्वेंटी फाइव था, एट था, फोर था। ये आपका टू का स्क्वायर है, ये आपका फाइव का स्क्वायर है, ये आपका टू का क्यूब है। समझ रहे हैं बात को? तो यहाँ पर दो बार आप दो में आपका स्क्वायर दिया हुआ है, तीन में होना चाहिए था तो ये वाला लॉजिक नहीं लगेगा, एक में ही क्यूब दिया हुआ है तो ये वाला भी लॉजिक नहीं लगेगा। तो लॉजिक लगेगा तो क्या लगेगा, यही कि ये है इवन, ये है इवन, ये है इवन, वाई हो गया आपका ऑड, तो ट्वेंटी का टू हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन। क्लासिफिकेशन से एग्जाम में दो क्वेश्चन रहता है फोर मार्क्स का, इसीलिए इसका प्रैक्टिस बहुत जरूरी है क्योंकि स्टूडेंट का जो गलती होता है वो यही होता है। चलिए ये भी जल्दी में बनाना था। यहाँ <clears throat> माइनस वन है, बी से ए की तरफ माइनस वन, जे से आई की तरफ माइनस वन, एन से एम की तरफ माइनस वन, भी से यू की तरफ माइनस वन। ये तो पहला वाला सही है। अब यहाँ कितना है, तीन ऐड हुआ, एक तीन चार, नौ तीन बारह, तेरह तीन सोलह, और ये है आपका प्लेस वैल्यू इक्कीस और ये होता है आपका तेईस, तो यहाँ तो आपका चौबीस होना चाहिए, तो यहाँ पर केवल दो ही इंक्रीज है, तो फोर हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर, ठीक है। ये तीनों सेम लॉजिक पे है, ये अलग लॉजिक पे है। ट्वेंटी वन का फोर सबका सही है, वेरी गुड। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू। मजा आ रहा है या नहीं बनाने में कि बोर हो गए? ट्रेन का साउंड ज्यादा आ रहा है, अब कम हो जाएगा, कम क्या खत्म ही हो गया है।
चलिए यहाँ पे आंसर आ गया आप लोगों का 22 का, बी है, ई है। अच्छा, न्यू वीडियोस को बहुत मजा आ रहा है। बी ई है और एच है, तो क्या होगा, यहाँ पे देखो 3 इंक्रीज हुआ है, यहाँ भी 3 इंक्रीज हुआ है, यहाँ भी 3 इंक्रीज हुआ है, यहाँ भी 3 इंक्रीज हुआ है, 4 3 7, 7 3 10, ठीक है, 3 3 इंक्रीज है, 5 3 8 और 8 3 11, यानी के होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर एल दिया हुआ है, तो 4 तो आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आ गया आपका क्वेश्चन नंबर 23। देखिए ये 2013 का क्वेश्चन है, SSC CGL 2013 का क्वेश्चन है, और आप देखेंगे कि इस बार भी जो 19 में एग्जाम हुआ है सेम लॉजिक पे क्वेश्चन था, सेम लॉजिक पे आपका क्वेश्चन था, इसीलिए पहले का भी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। सीधा सीधी है अल्फाबेट अगर आपको याद है तो इस क्वेश्चन को बनाने में जरा सा भी आपको समय नहीं लगा होगा। एम का प्लेस वैल्यू 13 होता है, ए का 1 होता है, एन का 14 होता है, चलिए सही है। आर का 18 होता है, ए का 1 होता है, एम का 13 होता है, चलिए सही है। जे का 10 होता है, यू का 21 होता है, जी का 7 होता है, चलिए सही है। एच का 8 होता है, यू का 21 होता है, बी का 2 होता है, लेकिन यहाँ पर 10 दिया हुआ है, ये हो गया आपका अलग। और यहाँ पर पीकू, राज हो, सुजाता हो, तरुण हो, शांतनु हो, हीना हो, सबका करेक्ट आंसर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 24 आपके स्क्रीन पर झलक रहा है, 2019 का क्वेश्चन है, और आप बताइए कि सेम लॉजिक पे क्वेश्चन है या नहीं है इस बार भी। थोड़ा ध्यान से बनाना है इसका। कब तक चलेगा क्लास? जब तक है जान, जब तक है जान। और आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोगों को मैं बता दूं कि SSC CRACKERS का यानी कि आपके अपने चैनल का वेबसाइट आ चुका है, एसटी पोर्टल आ चुका है, जो कि मैं कल आपके लोगों के सामने ऑफिशियली अनाउंसमेंट करने वाला हूं। अब आप लोगों को किसी भी अदर प्लेटफॉर्म पे जाके मॉक टेस्ट देने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। एसटी पोर्टल आपके SSC CRACKERS चैनल का आ चुका है, इसमें भी मैं थोड़ा बिजी था, ठीक है। आप डेली जो है वहाँ पे प्रैक्टिस भी कर सकते हैं ssc से, ठीक है। ssc जो वेबसाइट है वहाँ से आप फ्री कंटेंट भी आप डेली कर सकते हैं मॉक टेस्ट की तरह। सोचना नहीं है, कल मैं इस पे ऑफिशियली आप लोगों के सामने वीडियो बनाने वाला हूँ, तो अब टेंशन ही नहीं लेना है।
चलिए यहाँ क्या होगा आपका देखा जाए, एन का होता है आपका चौदह, यहाँ होता है पी का सोलह, बारह, अठारह और बीस, सॉरी दस जे का। यहाँ देखो यहाँ टू इंक्रीज हुआ है, यहाँ पर फोर डिक्रीज हुआ है, यहाँ पर सिक्स इंक्रीज हुआ है, यहाँ पर टेन आपका डिक्रीज हुआ है, सॉरी एट आपका डिक्रीज हुआ है, ठीक है। सेम आपका सेकेंड फॉर्मेट में क्या है कि टू इंक्रीज हुआ है, टी से टू इंक्रीज हुआ है भी तक, फिर एट जो है फोर आपका डिक्रीज हुआ है आर में, फिर आपका सिक्स हुआ है इंक्रीज, फिर एट हुआ है डिक्रीज, ये भी सही है, ठीक है। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका कितना है सर, जल्दी ही सिल्वर बटन मिल जाए आपको, हाँ जल्दी से हो जाए तब ना। यहाँ पे क्या है आपका टी से आपका दो आपका इंक्रीज हुआ है, चार डिक्रीज हुआ है, फिर यहाँ पर छः इंक्रीज होना चाहिए था, अठारह छः चौबीस सही है, फिर आपका कितना आठ डिक्रीज होना था, ठीक है। तो ये आपका अलग हो गया, सॉरी ये आपका नहीं है, बाकी सब आपका सेम लॉजिक पे है। इसमें लॉजिक क्या है कि पहले आपका क्या होगा, दो इंक्रीज हो रहा है पहले नंबर में, दूसरे में चार का डिक्रीज हो रहा है, फिर आपका छः इंक्रीज हो रहा है, फिर आपका छः डिक्रीज हो रहा है, तो ये चीज़ है आपका, तो ये होगा करेक्ट। और आज का लास्ट क्वेश्चन क्लासिफिकेशन का लास्ट क्वेश्चन है, चलिए इसको बनाइए। Thank you sir, selection के बाद आपसे पक्का मिलूंगा। ओके सर जी, अदर टेस्ट सीरीज होती है या नहीं प्लीज़ बताइए सर जी। अदर टेस्ट सब है आपका वहाँ पर, आपका आरआरबी एनटीपीसी का भी मॉक टेस्ट अवेलेबल है, SSC CGL हो, सीपीओ हो, ssc का जो भी एग्जाम होता है सारा आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं एसटी पोर्टल पे, ठीक है। ये मेरा ड्रीम था कि मेरा भी अपना एक पोर्टल हो, जो कि मैंने फाइनली इसको अचीव किया है। कल मैं इस पे वीडियो बना रहा हूँ और ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दूंगा, ठीक है। जहाँ पे फ्री कंटेंट आपके ssc के रिलेटेड सब कुछ का है। डेली आपका मैथ का क्वेश्चन आएगा टेन क्वेश्चन, डेली आपके इंग्लिश के दस क्वेश्चन आएंगे, g.k के क्वेश्चन आएंगे, करेंट अफेयर्स के आएंगे, Reasoning के आएंगे, और वो सब इस फॉर्मेट पे रहेंगे आप कि जैसे कि आप मॉक टेस्ट बनाते हो एग्जाम में, जैसे देते हो पोर्टल पे, सेम उसी पोर्टल पे दस दस क्वेश्चन का आपके सामने सेट होगा, आप उसको भी बनाते रहेंगे डेली। आपको आप लोगों का ये आप लोगों का है रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपको डेली बनाना है, ठीक है। फ्री कॉन्टेंट है सब वहां पे। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 आपके स्क्रीन पर है, क्या होगा 25 का? चलिए 25 में देख लिया जाए, यहां पर क्या है आपका कि पहले आपका क्या हो रहा है, पहले आपका हो रहा है दो इंक्रीज, पहले क्या हो रहा है कि दो इंक्रीज हो रहा है, फिर आपका तीन इंक्रीज हो रहा है, फिर आपका चार इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। इसी तरीके से दस दो बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, ये भी सही है। चार चौदह दो सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस चार तेईस, ये भी सही है। तेरह दो पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह चार बाईस, ये आपका नहीं होगा, भी होगा, ये कि यहाँ यू दिया हुआ है, तो हो गया आपका करेक्ट फोर आंसर। तो क्लासिफिकेशंस का जो है, तो क्लासिफिकेशन का जो है ये आपका फिनिश हो गया है, ठीक है। पहला क्लास क्लासिफिकेशन का हो चुका है, यानी कि तीसरे क्लास में पहले दूसरे क्लास में डाइस कंप्लीट, तीसरे क्लास में क्लासिफिकेशन का हाफ, कल भी एक क्लास क्लासिफिकेशन का चलेगा, फिर क्लासिफिकेशन भी आपका फिनिश हो जाएगा। अब हम लोग चलते हैं परसेंटेज की तरफ। ओके, तो लेट्स स्टार्ट परसेंटेज। ये परसेंटेज का पहला क्लास है, टोटल चार से पाँच क्लास में परसेंटेज आपका जितने भी टाइप के क्वेश्चंस होंगे उसको कवर करेंगे हम लोग। पाँच छः क्लास जितने में भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रेडी हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। परसेंटेज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। टाइम रहेगा पर क्वेश्चन के लिए ट्वेंटी फाइव से थर्टी सेकेंड्स। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, परसेंटेज मेरा कैसे परसेंटेज कंप्लीट करवाना है उसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूं कि टोटल जो है छः छः से सात क्लास तो लग ही जाएगा हर क्लास में, यानी कि परसेंटेज में मुश्किल से आपका तीस से चालीस टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। चालीस क्वेश्चन तो होंगे ही होंगे, चालीस टाइप के क्वेश्चन, यानी कि हर क्लास में दस क्वेश्चन रहेगा, यानी कि चार क्लास से पांच क्लास में आपका परसेंटेज का सभी टाइप के प्रीवियस ईयर का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा टारगेट है इस तरीके से। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, 80% percent of A is equal to 50% of B, ठीक है, ये आपका दिया हुआ है। तो B is equal to X percent of A, then the value of X। Simple सी बात है, परसेंटेज से परसेंटेज को काटिए, यहाँ A by B is equal to आपका क्या आ जाएगा, फाइव बाई एट आ जाएगा। अब यहाँ क्या पूछ रहा है आपसे कि ये जो B है ये x परसेंट है कितना का, A का, तो यानी कि कितना परसेंट हो जाएगा, तो 160 परसेंट जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Then the value of X, तो यहाँ पर कितना है 160 आप निकालेंगे तो करेक्ट आंसर कितना आएगा, 160 आपका आएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23, दूसरे टाइप का क्वेश्चन, हर टाइप को कवर कराते चलना है।
उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2019 तक में जितने भी टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं 2019 तक में वो सारे टाइप का करवाना है। तो अभी मैंने 1997 से स्टार्ट किया है टाइप लेना, तो अभी सभी क्लास में कंप्लीट आपका हो जाएंगे। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, इसको कैसे बनाना था। यहाँ क्या कह रहा है, a student multiplied a number by three by five instead of five by three, what is the percentage error in the calculation. Okay, तो एक स्टूडेंट को मल्टीप्लाई करना था किसी नंबर से, तो वो नंबर क्या होगा, तो इस 5 और इस 3 का एलसीएम आप लेंगे तो वो नंबर मान लीजिए कि 15 था, तो मल्टीप्लाई करना था 15 से, ठीक है, 15 को मल्टीप्लाई करना था थ्री बाई फाइव और यहाँ भी 15 से कीजिए, क्या होगा यहाँ पर, तो 25 और यहाँ 9 आना था 25 लेकिन आ गया 9, क्योंकि उसने फाइव बाई थ्री की जगह थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। तो एरर कितना होगा ये आपसे पूछ रहा है, तो एरर आपका होने वाला है 64% का, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। अगर किसी को किसी क्वेश्चन में समझ में नहीं आया तो बता देना, क्योंकि ये बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, इसीलिए थोड़ा तेजी में बताकर निकल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 28, समय आपके सामने है और समय की घड़ी स्टार्ट भी हो चुकी है। अब ये सब में हिंदी क्या है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो साफ पता चल रहा है क्या कि आ, क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है Monu, Anurag Kaushal sir please Hindi maths Hindi में कराओ। हिंदी अगर आप मेरे से एक्सपेक्ट करेंगे तो मे बी मैं मैथ्स का सेशन ही ना करवा पाऊँ। देखिए इसमें तो हिंदी चाहिए नहीं था। 15% of A plus B is equal to 25% of A minus B, तो आपसे पूछ रहा है then what percent of B is equal to A। Solve कर दीजिए, A प्लस बी जो है यहाँ से और नीचे में A माइनस बी आपका कितना आने वाला है, ये परसेंटेज से परसेंटेज कट गया आपका, ये आपका 5 है और यहाँ आपका 3 आ जाएगा। बस आप इसको इधर ले जाइए 3 से, इसको इधर ले जाइए 5 से, सबको सॉल्व कीजिए आप, आराम से आपका ए भी निकल जाएगा और बी भी निकल जाएगा। ठीक है, तो आंसर कितना आ जाएगा आपका, एक्स का वैल्यू यहाँ पर कितना आ जाएगा, 400% आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है सर जी, अदर टेस्ट सीरीज होती है या नहीं प्लीज बताइए। 400% करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 29, अच्छा, क्वेश्चन नंबर 27 नहीं समझ में आया, अच्छा समझा दिया जाएगा। चलिए, ये क्वेश्चन क्या कह रहा था, the time duration of 1 hour 45 minutes is what percent of a day. एक दिन में कितना घंटा होता है, 24 घंटा होता है। तो इसको हम फ्रैक्शन में तोड़ लेते हैं तो कितना हो जाएगा, 15 थ्री ज़ा 15 फोर ज़ा, यानी कि सेवन बाई फोर आपका आ रहा है। ये कितना, सेवन बाई फोर आवर्स। तो आपसे अब पूछ रहा है कि seven by four hours twenty four hours का कितना परसेंट है, तो बस सेवन बाई फोर पूछ रहा है आपसे। तो एक काम कीजिए, seven by four twenty four hours का कितना परसेंट है, इसको आप सॉल्व कर दीजिए, कितना आएगा, तो 7.292% आपका आ जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 27 में क्या था, यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा था कि a student multiplied a number by three by five instead of five by three. एक स्टूडेंट है, उसको मल्टीप्लाई करना था फाइव बाई थ्री से, लेकिन उसने क्या किया, थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। तो हम एक काम करते हैं कि वो नंबर क्या था, तो वो नंबर पता करने के लिए हम डिनोमिनेटर में जो नंबर दिया हुआ है उसका एलसीएम ले लेते हैं। कितना आएगा, 15 आएगा। तो देखिए वो नंबर मान के चलिए 15 था कि 15 में हमको फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना था तो हमारा आउटपुट आता 25, लेकिन हम क्या किए, 15 में थ्री बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया और हमको आ गया 9। अब हमको आना था 25 और हमने ले आया 9, यानी कि हमने कितना कम कर दिया, हमने 16 जो है, 16 हमारा एरर आ गया, आना था ठीक है 25 से, तो यानी इंटू 100 करेंगे तो यानी कि 64% का एरर हो गया। समझे, इस क्वेश्चन में यही था। Very good. Question number 29 का भी हो गया सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने है सेम पैटर्न पे। चलिए यहाँ पे आपका टाइम हो गया है फिनिश। यहाँ पे क्या कह रहा है, 40% ऑफ ए प्लस बी, यानी कि 40% है तो 40% को ऐसे लिखते हैं हम लोग ए प्लस बी, ये क्या है is equal to 60% of A minus B. तो देखिए इक्वल टू दिया हुआ है तो इस परसेंटेज से इस परसेंटेज को हम कट कर सकते हैं, जीरो से ये जीरो को कट कर सकते हैं, तो four A plus four B, ठीक है, इस 4 को मल्टीप्लाई कर दिए, is equal to Six A minus six B आपका होगा। अब ये सिक्स ए इधर जाएगा तो कितना होगा, माइनस टू ए हो जाएगा, और ये इधर जाएगा बी तो माइनस टेन बी हो जाएगा। माइनस से माइनस गया, A by B is equal to क्या हो जाएगा, फाइव बाई वन हो जाएगा। तो हमको ए का मान निकल गया, तो ए का मान फाइव है तो टेन हो गया, और बी का मान वन है तो यहाँ थ्री हो गया, और पाँच और एक कितना होता है, छः होता है, ए प्लस बी। तो सेवन बाई सिक्स आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। किसी को प्रॉब्लम मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ये सब परसेंटेज का बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, जो कि पहले 2012 के पहले ये सब टाइप का क्वेश्चन आता था। अभी भी कॉन्सेप्ट सेम है, बट जो लैंग्वेज है ना क्वेश्चन का वो आपका डिफरेंट है। चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ क्या है, ए है, बी है, सी है। कह रहा है कि A is 50% larger than C, तो 50% का फ्रैक्शनल वैल्यू कितना होता है, वन बाई टू, यानी कि अगर सी टू है तो ए आपका थ्री होगा। B 25% लार्जर देन सी है, तो 25% यानी कि अगर जो है सी आपका चार है तो बी कितना होगा आपका पाँच हो जाएगा। यही है, है कि नहीं। अब आप देखिए ये दो है, यहाँ चार है, तो इसको इक्वल करने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर में, तो यहाँ हो जाएगा सिक्स, ये तो आपका फाइव रहेगा, ये आपका फोर हो जाएगा, यानी कि ए बी सी कितना हो गया, सिक्स फाइव फोर हो गया। अब आपसे पूछ रहा है कि then A is what percent larger than B, तो ए जो है एक ज़्यादा है कितना से, पाँच से इंटू हंड्रेड करेंगे, बीस परसेंट आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो यही आपका राइट आंसर, और यहाँ पर थर्टी वन का बी भी सबका आंसर आ रहा है करेक्ट। अब आता है आपके सामने question number thirty two. Question number thirty two में एक बार आपको समझा देते हैं कि the population of a village is twenty five thousand, किसी गांव का पॉपुलेशन कितना है, पच्चीस हज़ार है। वन फिफ्थ आर फीमेल, इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में वन फिफ्थ जो है वो फीमेल है और जो रेस्ट बचे हैं वो मेल हैं, यानी पुरुष हैं। Five percent of males and forty percent of females are uneducated, पाँच परसेंट मेल अनएजुकेटेड हैं और चालीस परसेंट फीमेल अनएजुकेटेड है। आपसे पूछ रहा है कि एजुकेटेड पर्सन का जनसंख्या कितना है उस गांव में। ओके गाइस, चलिए इसको बनाइए।
चलिए यहाँ पे आपका क्या होगा करेक्ट आंसर, 88% हो जाएगा। कैसे, इसको आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। मेल है फीमेल है, मेल आपका कितना है 1/5 आर फीमेल है, यानी कि 5000 फीमेल है, 20,000 हो गया मेल। अब क्या है 5% मेल और 40% एजुकेटेड है, अनएजुकेटेड है, तो यानी एजुकेटेड कितनी होगी 95 होगी, ठीक है, सॉरी 60 होगी फीमेल, और 5% मेल जो है वो अनएजुकेटेड है, तो 95% जो है वो एजुकेटेड होगा। तो 20,000 का अगर आप निकालेंगे 95 में तो आपका कितना आ जाएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा 19,000 जो कि एजुकेटेड है, और फीमेल में कितना आपका एजुकेटेड है तो 3,000 है। टोटल कितना हो गया उन्नीस तीन बाईस हज़ार, बाईस हज़ार लोग जो हैं वो एजुकेटेड हैं 25,000 के जनसंख्या में। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो 88% लोग आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर जो कि एजुकेटेड हैं। 32 का बी, वेरी गुड, सबका सही है। क्वेश्चन नंबर 33, चलिए 33 को देखते हैं कैसे क्या क्वेश्चन है कि इन अ कॉलेज 40%, किसी कॉलेज में क्या है कि 40% of the students were allotted group A, ठीक है, एक ग्रुप है, ये आपका बी है, एक सी ग्रुप है। तो किसी कॉलेज में क्या है 40% of the students were allotted group A, सब, तो यानी कि 40% ए में आपको अलॉट कर दिया गया है, जो रिमेनिंग आपका बचा 60%, ठीक है, उसको जो है उसका 75%, यानी कि 60 का 75% आपका कितना हो जाएगा 45%, यानी 40% ए में अलॉट हुआ और जो रिमेनिंग 60% बचा उसका 75% बी में अलॉट हुआ, यानी कि 45%, यानी 40 45 85, रिमेनिंग आपका बच गया 15%, और यही 15% का वैल्यू यहाँ पर 12 आपका दिया हुआ है, तो आप आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है, कितना हो जाएगा आपका आंसर, तो आराम से कितना आ जाएगा 80 आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, 80 आपका राइट आंसर आ जाएगा यहाँ पर, 80 is the right answer. Question number 34, sir Hindi में कराइए। If x percent of y percent of 80 is the same as 25% of 900, then the value of x y.
यहां देखिए वन लाइनर क्वेश्चन है ये, कैसे बनेगा यहां पर कि x percent of y percent of 80, यानी कि 80 y by 100 x by 100 is equal to 25 into hundred और यहाँ पे हो जाएगा 900। अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, कितना होगा आपका एक्स वाई का मान बेसिकली हमको निकालना है, जो कि हमारा आने वाला है यहाँ पर 28125 आपका आ जाएगा ये वाला। क्वेश्चन नंबर 35 और लास्ट क्वेश्चन। RRB NTPC में भी मैथ्स का यही लेवल का क्वेश्चन रहने वाला है, तो ज़्यादा घबराना नहीं है। चलिए ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन था कि किसी मैरिज पार्टी में 32 जो है परसेंट वोमेन थी, 54% मेन हो गया, तो 32 और 54 कितना होता है आपका 86% जो है मेन और वोमेन दोनों मिलाकर है, ठीक है। रिमेनिंग कितना हो गया 100% में से 14%, ये जो 14% है ये 196 चिल्ड्रन के बराबर है। तो आपसे पूछ रहा है कि how many men are there in the marriage party, तो मैरिज पार्टी में कितने मेन थे आपका, तो कितना हो जाएगा आपका, यहाँ देखिए कि 14% का वैल्यू 196 है, है कि नहीं, तो 1% का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका 14 आ जाएगा। मेन कितना है 54% है, तो फोर्टी फोर, आ, सॉरी, फिर 14 इंटू 54 हमको करना था, यानी कि 756 हमारा मेन है, ये हो जाएगा आंसर 756। तो परसेंटेज का कल आप लोग नेक्स्ट पार्ट भी बना के आइएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इंग्लिश की तरफ, जो कि बहुत अच्छे से हम लोगों को यहाँ पर आप लोगों को बनाना है। इतना एफर्ट्स आज जो कर रहे हैं, निश्चित है कि 4-5 महीना लगातार अगर आप लोगों ने मेरे साथ पढ़ाई कर लिया, अब तो एसटी पोर्टल आपने वेबसाइट पे जाके बना लिया, जो मेरे वेबसाइट पे जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उसको आपने सॉल्व कर लिया, कोई नहीं रोक सकता है सिलेक्शन से आपका, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या होगा, जल्दी से आंसर देना स्टार्ट किया जाए। आर्टिकल बेस्ड है, आर्टिकल से क्वेश्चन आना था। यस दीपिका संगम इंग्लिश, चलो बनाना स्टार्ट करो।
देखिए यहाँ पर कितना सिली सा मिस्टेक है। The loss of job is regarded by some as an necessary evil. ये जो नेसेसरी इविल है इसके पहले एन नहीं ए आएगा। आप भी जानते हो इसमें किसी का गलत नहीं होना चाहिए। आपको मालूम है वॉवेल्स और कंसोनेंट का क्या मैटर होता है, ठीक है। वॉवेल्स के पहले एन आता है, कंसोनेंट्स के पहले ए आता है। ए ई आई ओ यू ये सभी वॉवेल्स हैं, इसके पहले आपके एन आएंगे। तो यहाँ पे एन आपका वॉवेल्स नहीं कंसोनेंट है, तो ए आना चाहिए। नेक्स्ट है आपका 37। देखिए यहाँ पे क्या गलती है, it is a quarter to ten by my watch. ये जो क्वार्टर टू टेन है इसके पहले कोई भी आर्टिकल आपका नहीं आएगा, तो it is quarter to ten आपका करेक्ट हो जाएगा। 37 में क्या गलती है, ए में गलत है, ठीक। नेक्स्ट है आपका 38। 38 में क्या है कि गीता जो है, Geeta does not usually wear jewellery but yesterday she wore a ring, ठीक है। अ के बारे में अ यहाँ पे आपका लगेगा, ठीक है, अ आपका लगेगा क्योंकि रिंग जो है ये आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और इसका बारे में चर्चा भी पहली बार हो रहा है, इसीलिए अ डिनोट करेगा उसके वो कितना था उसके डिनोट करने के लिए, ठीक है। कि गीता जो है वो यूजुअली ज्वेलरी नहीं पहनती है बट कल उसने क्या हुआ एक रिंग पहना था, तो अ आप लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका 39। देखिए मैं सोच रहा हूं कि एक दिन आपका मैथ्स और Reasoning हो और दूसरे दिन आपका इंग्लिश और g.k हो, ये सही रहेगा क्योंकि चारों सेक्शन को एक साथ कवर करने पे मेरे ऊपर भी प्रेशर होता है, क्योंकि एक घंटा हो गया अभी मैथ्स और आपका Reasoning ही हुआ है, समझ रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि सही रहेगा कि एक दिन मैथ्स Reasoning और दूसरे दिन आपका, अम, g.k और इंग्लिश, ये सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका कि the police asked us about our movement on a night of crime. तो नाइट ऑफ क्राइम जो है यहाँ पर कोई निश्चित रात के बारे में आपका बात हो रहा है, ठीक है, उस नाइट के बारे में बात हो रहा है जिस नाइट को क्राइम हुआ था, इसीलिए यहाँ पर द का प्रयोग होगा, अ का नहीं, डेफिनेट का प्रयोग होगा, डेफिनेट आर्टिकल का। क्वेश्चन नंबर 40, Sir maths GK and English, हाँ निमेश महिदा ये सही बोल रहा है कि मैथ्स और g.k रखते हैं एक दिन और Reasoning और इंग्लिश रखते हैं एक दिन, ये सही है। Yes sir, this will be the best, क्योंकि मेरा मुंह दुख गया बोलते बोलते, मतलब ऑब्वियस सी बात है कोई आदमी एक घंटा अपने आप से ही बात करेगा आप लोगों को इमेजिन करके तो थोड़ा सा तो थकान हो जाती है ना। हाँ सही है, सही है, सही है, सही है। तो यानी कि कल से आप लोग रेडी रहना, कल आपका फिर Reasoning और क्या बोले थे इंग्लिश, Reasoning के साथ क्या है, हाँ Reasoning और इंग्लिश। तो कल Reasoning इंग्लिश, कल आपका क्लासिफिकेशन वापस से पढ़ के आना है और इंग्लिश में आर्टिकल्स ही पढ़ के आना है। चलिए 40 में आपका क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ए में आपका गलत है कि in science the credit goes to a man, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, the man होगा आपका, क्योंकि किसी डेफिनेट आदमी के बारे में बात किया जा रहा है तो यहाँ पे द होगा। नेक्स्ट है आपका 41। अब देखिए यहाँ पे it is only after the match is over that people realise how exciting it is. अब यहाँ पे किसी डेफिनेट मैच के बारे में बात नहीं हो रहा है, इसलिए द लगाने का कोई जरूरत नहीं है कि the match, ठीक है, तो यहाँ पर द आपका कोई जरूरी नहीं है, बी में आपका गलत है। Question number 42, of the two sister C is better. अब यहाँ देखिए सी में आपका गलती है, क्योंकि बेटर के पहले क्या उपयोग होगा, द का प्रयोग होगा, क्योंकि यहाँ पर कंपैरेटिव डिग्री आ चुका है, ठीक है, क्योंकि दो में से एक का चुनाव का बात हो रहा है तो कंपैरेटिव डिग्री होगा, तो यहाँ पर द आपका लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट 43, ठीक है, डिनर के लिए 43 में आपका क्या होगा, यहां पे क्या है आपका कि यहां पर फ्यू के पहले द का प्रयोग होगा, ठीक है, फ्यू के पहले द का प्रयोग होगा। देखिए it is unfortunate enough to lose few friends we make during our school days, ठीक है, to lose the few friends आपका करेक्ट है, द आपका होगा यहां पर। नेक्स्ट यहां पर 44 में क्या होगा, यहां देखिए there were a number of intelligent gentleman at the party but it was Mister Subramaniam an eminent scientist who remained a centre of attraction. तो अ की जगह क्या होगा, द आपका प्रयोग होगा यहां पर, द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन। समझ रहे हैं बात को, क्योंकि यहां पर सेंटर ऑफ, यहां पर सुब्रमण्यम जो है वो निश्चित नाउन है, इसलिए डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग किया जाएगा।
45, यहां देखिए, I have been informed that Mister Sharma the director and the chairman. अब देखिए ये जो मिस्टर शर्मा हैं ये डायरेक्टर भी हैं और वहाँ के चेयरमैन भी हैं, इसीलिए अलग-अलग यहाँ पर आपको द नहीं लगाने की जरूरत है, तो एक द हटा दीजिए। The director and chairman will visit Patna the following month आपका करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट है 46, यहाँ है कि he is the best worker of the factory but unfortunately the least paid. तो लीस्ट के पहले क्या आएगा, द आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर लीस्ट जो है वो सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव है, इसीलिए लीस्ट के पहले द का प्रयोग होगा। नेक्स्ट है आपका 47, यहाँ क्या है कि he has come out with an unique proposal. अब ये जो यूनिक है, ये जो आप लोग सोचोगे कि ये वॉवेल है यूनिक, इसीलिए यहाँ पर एन लगा हुआ है, जबकि ऐसा नहीं है। ये जो यूनिक है, ये इसका जो साउंड है ये यू है, ठीक है, इसके लिए ये आपका कंसोनेंट साउंड होता है, इसीलिए अ का ही उपयोग होगा, एन का नहीं। यूनिक के पहले एन नहीं लगता है, ए लगता है। अब क्या है यहाँ पर कि when the house was set on the fire, ये जो सेट ऑन द फायर है ये गलत फ्रेज है। सेट ऑन फायर जो है ये आपका फ्रेज है, तो सेट ऑन द लगाने की कोई जरूरत नहीं है, सेट ऑन फ्रेज ही आपका होता है। नेक्स्ट है 49, यहां क्या होगा, लिटिल नॉलेज, जबकि यहां होना चाहिए द लिटिल नॉलेज, ठीक है, द लिटिल नॉलेज यहां पर करेक्ट होगा आपका। नेक्स्ट है 50, देखो अगर मैंने आपको बोला कि आर्टिकल पढ़ के आने के लिए, तो आप घर पे ट्राई करो पढ़ने का, तब आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर क्या गलत हो रहा है क्या गलत नहीं हो रहा है। समझ में आया? वॉवेल अगर आप पढ़ोगे घर पे तो ही आपको समझ में आएगा। जैसे यहाँ है it was by a mistake that he injured her hand, क्या होगा आपका यहाँ पर, बाय मिस्टेक जो है आपका अ लगाने की जरूरत नहीं है, बाय मिस्टेक होता है आपका, बाय अ मिस्टेक नहीं होता है, ठीक है। तो आर्टिकल कर पढ़ के आना मैथ्स में, सॉरी इंग्लिश में। अब आता है आपका जीके का क्वेश्चन, तो चलिए जीके थोड़ा तेजी में हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। जीके हम लोग तेजी में बना लेते हैं, क्या क्या आपका होने वाला है जीके का। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, the language from which the term Indi, Indica India is derived in.
ये हो जाएगा आपका पर्शियन। आप लोगों को जो है मैंने बोला था कि किरण पब्लिकेशन से जो है 200 से 300 के बीच में पढ़ना है, वहीं से ये क्वेश्चन है, तो उम्मीद है कि आप लोगों ने पढ़ लिया होगा, ठीक है। पर्शियन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was Chandragupta two also known as, क्या होगा? चलिए सुभाश्री एम का सही है, ठीक है, वेरी गुड। साहू का भी सही है। तो when the Chandragupta two also known as, क्या होगा आपका राइट आंसर? विक्रमादित्य आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the mother of Mahavira, Mahavira की माताजी का नाम क्या है? राइट आंसर क्या होगा? त्रिशाला जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका prince of pilgrims was the name attributed to, ठीक है, किसको ठहराया गया था तीर्थयात्रियों का नाम प्रिंस, ये आपको किसको ठहराया गया था, ये किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है ह्यूएन सैंग को कहा जाता है, option number two. Next question है the famous poet Kalidas lived in the court of, तो ये जो कालिदास थे ये किसके कोर्ट में रहते थे, किसके कवि थे, किसके दरबार के? तो चंद्रगुप्त टू जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the Jaina literature is also known as, Jain literature, यहां पे आपका क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? अंगाज जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the caves of Ajanta and Ellora belong to, ठीक है, ये जो अजंता और इलोरा केव थे ये किससे बिलोंग करते थे? ये सब लोग बुद्धिस्ट, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है where was the first Buddhist council held, तो बुद्धिस्ट काउंसिल पहली बार कहाँ पे हेल्ड हुआ था? ये हुआ था आपका राजगिहा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following ruler was a contemporary of Buddha, Buddha के कंटेम्प्रोरी जो हैं समकालीन कौन से थे, शासक थे? राइट आंसर क्या होगा? बिंबिसार जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Vardhaman Mahavir is also known as, right answer क्या होने वाला है? Vardhaman Mahavir is also known as, उनको जीन कहा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following dynasty succeed the Mauryas, ठीक है, तो निम्नलिखित में से किस वंश ने मौर्य का उत्तराधिकारी किया? राइट आंसर क्या होगा? शुंगास जो है आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Pulakeshin two was the greatest ruler of the, तो पुलकेशिन टू जो है ग्रेटेस्ट रूलर थे किसके? तो चालुक्याज ऑफ बादामी जो है आपका राइट आंसर है। Next question the Gandhara art flourished under, तो गंधार कला के तहत, गंधार कला के तहत फला फूला किसके शासनकाल में?
कुषाण के शासनकाल में जो है बहुत ज़्यादा फ्लरिश्ड हुआ था। The script of the Indus Valley Civilization is, Sindhu घाटी सभ्यता की लिपि क्या थी? और वो लिपि थी आपका कौन सा था ये बताइए आप। ये था आपका अनडेसिफेरेट जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, Lothal the dockyard site of the Indus Valley Civilization is situated in. तो ये कहाँ पे सिचुएटेड था आपका लोथल? राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुजरात आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching this video and participating in Dangal part third and giving the test on live YouTube. तो उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों का बहुत सारे आंसर आया होगा। तो कल आपका देखिए, कल आपका 9 बजे से जो है हम लोग Reasoning और आपका इंग्लिश रखते हैं, ठीक है, ये Reasoning और इंग्लिश ये दो क्लास एक साथ। फिर नेक्स्ट डे आपका मैथ्स और फिर आपका क्या रहेगा, मैथ्स के साथ में आपका g.k का रहेगा, ठीक है। तो कल आप लोग Reasoning में क्लासिफिकेशन और इंग्लिश में वही आर्टिकल्स पढ़ के आना है आपको। ओके गाइस, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए और मिस करते।